चलिए, तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं अलंकार को, ठीक है? अलंकार बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टेंट टॉपिक है, और खास करके अगर हम ये बात करें, कि ये जो टॉपिक होता है वो बच्चों को इतना ज़्यादा डिस्टर्ब करता है, बहुत नॉर्मल होता है, लेकिन ट्रिक से समझने की जरूरत है, ट्रिक कहने का मतलब है कि आप सौटकर सोचो, कैसे आप इसे सोच सकते हो, क्योंकि रटोगे तो भूल जाओगे, ठीक है, अच्चा, अलंकार का एक साब्दिकर्द है, बहुत नॉर्मल सी बात है, कि इसे हम कहते हैं आभूशन, क्या कहते हैं, आभूशन कहते हैं, अलंकार का सिंपल सा एक मतलब होत और जो आपका यूपी है, यहां से हर एक शब्द से कोश्चन बनते हैं, तो ये भी बन सकता है कि अलंकार किन दो सब्दो से मिल करके बना है, तो याद रखेंगे अलंधनकार से मिल करके बना है, किस से मिल करके बना है, अलंधनकार से मिल करके बना है, तो अलंधनकार से मिल क पुर्णी को बढ़ाता है। उसी तरीके से जो अलंकार होता है वो किसकी सोभा बढाता है। काव्य की सोभा बढाता है। नहीं, यहां पर जो अलंकार होगा, वो सब्दों का होगा, किसका होगा, सब्दों का होगा, ठीक है, अर्थों का होगा, तो जो सब्द और अर्थ से कविता की सोभा बढ़ाते हैं, उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही हम अलंकार कहते हैं, काव्य में, और अलंकार को काव्य की आ आत्मा कहते हैं ठीक है बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है याद रखेंगे कि अलंकार को क्या कहते हैं काव्य की आत्मा कहते हैं अगर अलंकार नहीं है मतलब सब्द के कोई विसिस्ट अर्थ नहीं निकल रहे हैं तो कविता का मतलब वहां कविता नहीं रह जाता है ठीक है और संस्कृत भासा में एक बहुत ही अच्छे शब्दों में कहा गया है कि अलंकरोति इति अलंकार है यानि कि जिसका अर्थ जो अलंकरित करता है उसे ही हम कहते हैं अलंकार ठीक है उसे ही हम क्या कहते हैं अलंकार कहते हैं ठीक है तो सायद ये points आप लोग को clear हो गया होगा कि हिंदी में या हमारा जो काव्य है अलंकार क्या होता है ठीक है अब हिंदी के अगर बात करें तो अलंकार के मुख्यते तीन भेद होते हैं कितने भेद होते हैं तीन भेद होते हैं सब्दा अलंकार होता है अर्था अलंकार होता है उभे अलंकार होता है लेकिन उभे अलंकार स कह सकते हैं बहुत हाई लेबल की जब आप TZT-PZT की एक्जाम देते हैं तो वहाँ पर इस टॉपिक से question maximum बनते हैं लेकिन नॉर्मली अगर हम देखें तो सब्दा लंकार और अर्था लंकार इनसे ही हमारे क्या बनते हैं question बनते हैं तो अभी हमने बताया है कि जब सब्दों से ठीक है मतलब जब हम काब्य में सब्दों के माध्यम से किसके माध्यम से सब्दों के माध्यम से कुछ नया पन लाने की कोसिस करेंगे ठीक है नई चीजे लाने की कोसिस करेंगे या हम कह सकते हैं उसमें सब्दों के माध्यम से कविता में हम सुन्दरता जब लाने की कोसि अर्थे के माध्यम से काव्य में सुन्दर्ता लाने की कोसिस करते हैं तो वो क्या हो जाता है वो हो जाता है अर्था लंकार ठीक है यह बहुत नॉर्माल सी चीज है अब आगे हम देखते हैं कि सब्दा लंकार और अर्था लंकार के बारे में थोड़ा सा सब्दा अलंकार के बारे में लिखा गया है जिस अलंकार में सब्दो का उप्योग करके काव्य में चमतकार उत्पन होता है उसे सब्दा अलंकार कहते हैं कभी-कभी एक्जाम में ये पूरा संटेंस दे करके ही पूछ लेता है कि काब्वे में सब्दो के माध्यम से उत्पन होने वाला अलंकार है तो वहाँ पर option में ये नहीं ढालेगा सब्डा अलंकार वहाँ पर ये इसके परकार डाल देता है तो ये थोड़ा ध्यान दीजीगा फिर आगे लिखा गया है और उन सब्दों पर समानार्थी सब्द रखा जाये तो यह चमतकार समाप्त हो जाता है बहुत ही जादा important यह point है जैसे अगर आप मान लीजिए हम एक पढ़ते हैं कनक कनक बहुत एक normal सा example में बता रही हूँ एक कनक का मतलब होता है सोना और एक कनक का मतलब होता है धतूरा अगर हम उस काब्य में, उस पंक्ति में, उस काब्य में, उस पंक्ति में हम कनक के अर्थ को रख देते हैं, ठीक है, तो ऐसे अगर हम लिख दे समानार्थिय सब्द शोना और धतूरा तो हो जाएगा न, अगर हम ऐसे लिख दे सोना धतूरा ते सोगुनी, ठीक है, तो क्या उ पूरी तरीके से समाप्त हो जाता है तो कहने का मतलब है कि सब्दा अलंकार में हम क्या कर सकते हैं सब्दों के माध्यम से काववे को सुन्दर तो बना सकते हैं लेकिन उन सब्द के जगें पर अगर हम उसका कोई समानार्थी सब्द रखते हैं तो वो सुन्दरता क्या हो जात समाप्त हो जाता है ठीक है पूछा जाता है ये भी कोशन डारेक्ट लाइन से कि ये कौन सा अलंकार का प्रकार है जिसमें सब्दों के अस्थान पर समानार्थी सब्द रखने पर जमतकार समाप्त हो जाता है तो कौन सा अलंकार हो जाएगा सब्दा अलंकार होगा ठीक है और और सब्दालंकार के अगर हम प्रकार देखे ना, तो अनुप्रास, यमक, पुन्रुक्ति, विपसा, वक्रोक्ति और स्लेस है, लेकिन इसमें से हमें जो तीन पढ़ने हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है अनुप्रास, यमक और स्लेस, ठीक है, तीन हमें यहीं से बनते हैं, तो अनुप्रास अलंकार क्या होता है, देखे, अनुप्रास अलंकार के लिए लिखा गया है, सब्द दो सब्दों को जोड़ कर बना है, मतलब अनुप्रास सब्द जो है, ये दो सब्दों को जोड़ करके बना है, अनु और प्रास, अच्छा, अनु का क्या अर्थ होता है एक तो आप लोग सुने होंगे अनुकरड अनुसरड ऐसे सुने होंगे ना मतलब वो पीछा करे इस तरीके तो अनुका मतलब एक सिंपल सा अर्थ होता है बार बार अनुका क्या मतलब होता है बार बार और प्रास का मतलब होता है yarn, yarn Paras ay Vengeance, जो बार, क्या हो आव्रिती हो, काव्य में उसकी आवृती हो, जिस से वह काव्य की क्या बढ़ाता है, सूभा बढ़ाता है, तो ऐसे अलंकार को हम क्या कहते है, अनू Pras alंकार कहते है, याद करना बहुत आसान है, भूलेगा ही नहीं, कि Piras का मतलब होता है वेंजन प्रास का क्या मतलब होता है वेंजन या हम वर्ण कह सकते हैं तो जिसमें एक ही वेंजन का बार बार क्या होगा दोहराओ होगा तो उसे हम क्या कहेंगे अनुप्रास अलंकार कहेंगे अनुप्रास के भी बहुत सारे भेद हैं लेकिन भेद से कोशन नहीं बनते हैं जितना जादा आप भेद पढ़ोगे उतना जादा आप परिशान होगे ठीक है तो जो जरूरी है वो पढ़ेंगे अनुप्रास लंकार सायथ समझ में आया होगा उदाहरड इसका हम देख लेते है ठीक है अब देखो आप सेकंड लाइन पर ध्यान ही मत दो दूसरे लाइन पर ध्यान ही मत दो आप यहां पर पहले लाइन में क्या हो रहा है अनुप्रास लंकार हो रहा है कैसे हो रहा है क्योंकि अभी हमने पढ़ा है कि एक ही वर्ण या एक ही वेंजन का बार-बार क्य में भी हमें क मिला तो यहाँ पर लिखा गया है कि इस काब्य में क वर्ण की आवरिती कितनी बार हो रही है तीन बार हो रही है ठीक है लेकिन अगर हम इसी को दूसरे लाइन में आये ना तो यहाँ पर ब वर्ण की भी आवरिती कितनी बार है वर्णिकी भी आवरिती दो बार है एक बनमाल में और एक विराजत में ठीक है और इसी की वज़े से इसमें कौन सा लंकार हो जाएगा अनू प्रास लंकार हो जाएगा clear है सबको normal सा रट सकते हो अनू का देखो रटो नहीं समझो आप इस चीज़ को अनू का मतलब है बार बार प्रास का मतलब है वर्णिया अक्षर यानि कि अगर एक ही अक्षर किसी अलंकार में एक से अधिक बार प्रियोग किये जाते हैं तो वो कौन से अलंकार के अंतरगत आ जाएगे अनू प्रास अलंकार के अंतरगत आ जाएगे ठीक है एक्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर लिखा है करकानन कुंडल मोर पका उर्पे बैजनती उर्पे माल विराजती है ठीक है चलिए नेक्स्ट आ जाएंगे अब हम देखेंगे यमकलंकार को यमकलंकार क्या होता है जब किसी काव्य में एक सब्द दो या दो से अधिक बार आता है ठीक है इसके पहले हमने क्या पढ़ा था वर्ण पढ़ा था अभी हम क्या पढ़ रहे हैं एक सब्द की बात कर रहे है ठीक है और वो सब्द दो बार आए या दो से अधिक बार आए और हर बार उसका अर्थ क्या होना चाहिए भिन होना चाहिए अभी हमने कनक कनक वाला एक्जांपल देखा है न एक ही सब्द था दो बार आवरिती थी लेकिन दोनों के अर्थ क्या थ जहां सब्दों की आवरिती होती है और अर्थ भिन्बिन होता है यमक अलंकार अवश्य आता है चीक इसी बात को एक बार फिर से देखिंए किस तरीके से लिखा गया है जिस काव्बिय में एक सब्द और शब्द समू एक और एक से अधिक बार आएं है और हर बार उसका अर्थ अलग होता है, यमक अलंकार होता है, ठीक है, यह मैंने तीन तरह से परिभासा इसलिए लिखा है, क्योंकि यही परिभासा जब थोड़ा सा घुमा दिया जाता है, तो आप लोग परिशान हो जाते हैं, ठीक है, तो तीनों को देख लेंगे, यहाँ प देखे लिखा गया है, कहे कवी बेनी, बेनी ब्याल की चुराई लीनी, ठीक है, यहाँ पर पहले लाइन में हमें किस सब्द की आवरिती होई है, बेनी की और फिर बेनी की, ठीक, दूसरा लाइन हम पढ़ते हैं, रती रती सोभा सब रती के सरीर की, अब यहाँ पर एक तो तीन बार है इसी चीज को आगे डिफाइन किया गया है कि पहले पंक्त में बेनी शब्द की आवरिती दो बार तो अब अर्थ साथ में हमने ये भी पढ़ा है ना कि अर्थ भी अलग-अलग होने चाहिए तो चलो देख लेते हैं अर्थ क्या अलग है तो पहला सब्द बेनी रती की तीन बार आवरिती है जिसमें पहला रती का अर्थ रती रती मतलब एक तरीके से हम कह सकते हैं थोड़ा जैसे बोलते हैं रती भर चाहिए इस तरीके से मतलब ये एक तरीके का माप का प्रकार होता है सोना मापते हैं इससे फिर क्या है रती रती का अर्थ है यहाँ पर काम देव की सुंदर पत्नी से ठीक है रती रती सु अच्छा ये दोनों रती रती का अर्थ है यहाँ पर एक ही है यहाँ पर एक तरीके से हम कह सकते हैं कि यूनिट है यह ठीक है एक मातरक है यह सोभा सब रती के सरीर की तो यह रती कौन है यह हो गई काम देव की पत्नी यानि कि यहाँ पर भी अगर हम देखे तो रती का अर्थ क्या हो गया, अलग-अलग हो गया, ठीक है, तो इस condition में क्या बनेगा, सब्दो की आवरिती भी है, और सब्दो का क्या है, सब्दो की आवरिती तो हो गए, और सब्दो के अर्थ में भी हमें क्या मिल गया, अंतर मिल तो क्या हो जाएगा यहां पर तो इसको हमने क्या पढ़ा हमने पढ़ा कि यहां पर अर्थ क्या हो रहा है अर्थ सबके अलग-अलग हो जा रहे है बेनी का भी अर्थ क्या हो रहा है दोनों बेनी का अर्थ अलग-अलग हो गया और रती-रती और रती का भी अर्थ क्या हो गया? अलग हो गया इसी तरीके से मैं एक example और आपको दे देती हूँ तैसे क्या बोलते हैं? सजना है मुझे सजना के लिए ये बहुत ही अच्छा सा example है, याद करना आसान है ठीक है बोलते है ना सजना है मुझे सजना के लिए ये साइद गाना वना भी है हाँ ये गाना है ठीक है तो एक सजना का अर्थ क्या है एक सजना का अर्थ है तयार होना ठीक है मतलब मुझे रेडी होना है कपड़े वपड़े अच्छे से पहनना है और एक सजना का अर्थ किस पती हो गया ठीक है मतलब जो भी है boyfriend पती जो भी है उसके लिए क्या होना है तैयार होना है तो simple सा एक concept यहां पे निकल करके आया कि यहां पर शब्दों की क्या हो रही है आवृती हो रही है लेकिन एक का अर्थ हो गया पारलर में पैसे खर्च करने से और दूसरा सजना जो हो कि यहां पर किसकी आवृती हो रही थी यहां पर जो वर्ण है ठीक है उसकी आवृती हो रही थी यानि कि वेंजन या अक्षर की आवृती हो रही थी और यमक में किसकी आवृती हो रही है शब्दों की आवृती हो रही है अब हम देखेंगे स्लेस सलंकार स्लेस बहुत ही important है यहाँ पर अगर हम देखे न तो बहुत लोगों को बहुत सारे confusion रहते हैं सलंकार को ले करके खास करके इस उदारण के आधार पर देखते हैं पहले क्या इसका मतलब है लिखा गया है जिस कावविय में एक सब्द एक ही बाराएं उसका अर्थ अलग निकले तो वहाँ पर सलेशस अलंकार होता है ठीक है यानि कि सब्द एक हूँ और अर्थ इसके क्या हूँ अलग- लिजे कि कोई अगर दो दोस्त बात कर रहे हैं ठीक है दो दोस्त आपस में बात कर रहे हैं लेकिन तीसरा बगल में एक दुस्मन भी खड़ा है तो ये दोस्त इस तरीके से बात करेंगे कि इनको एक दूसरे के लिए पॉजिटिव और इसके लिए एक निगेटिव इसको हम इस एक्जामपल के तौर पर देखेंगे एक मिनट हो चलिए तो यहां पर समझेंगे अब इस लाइन को अगर हम देखे तो लिखा गया है रहिमन पानी राखिये बिन पानी सब सून यहां पर बहुत सारे बच्चे कन्फ्यूज हो जाते हैं मैं कि ये पानी का तो आवरिती है तो अर्थ तो अलग-अलग होगा ही तो इसलिए हम पहली लाइन को छोड़ करके हम पढ़ेंगे ठीके अब देखें नीचे कहा गया है पानी गय न उबरे मोती मानुस चून ठीके मान लिजिए कि आप अपने दोस्त से बोल रहे हैं कि भाई पानी चला जाता है पानी चला जाता है तो ना तो मोती उबरती है ना तो मनुष्य उबरता है और ना ही क्या उबरता है चूना उबरता है ठीक है अब देखो आपने पानी शब्द का प्रयोग किया और आप बात अपने दोस्त से कर रहे थे कि पानी गय न उबरे मोती मानुस चून मतलब दोस तो दोस्त गए पान के टंकी पर और जाकर के वहाँ पर वो क्या खा रहे हैं तंबाकू खा रहे हैं तो उनको चूने की जरूरत पड़ी ठीक है तो आपने दोस्त से यही भोला पानी कम है इसलिए चूना जो है वो सही से उबरा नहीं है मतलब सही से मतलब चूने में तो पान और अगर कोई मनुष्य है जिसकी बिज्जती हुई है तो वो उसके समझ में आएगा इज्जत से किस समझ में आएगा इज्जत से समझ में आएगा कि मतलब ये मेरे इज्जत की बात करा कि पानी जाने पे मनुष्य जो है इज्जत चले जाने पे मनुष्य जो है वो वर्ता तो simple सा हम कह सकते हैं कि पानी शब्द के तीन अर्थ हमें मिल रहे हैं कौन-कौन से एक तो चमक दूसरा सम्मान और तीसरा क्या होगा चूना हो गया ठीक है चलिए एक दो एक्जामपल मैं अपने तरब से दे देती हूँ आपको एक एक्जामपल तो ये आप रख लो जे रही गती दीप की कुल कपूत कुल कपूत गती सोई सोए बारे उजियारो करे और बढ़े अंधेरो होई ठीक है बहुत ही नॉर्मल सा एक्जामपल है और साइद आप लोगों ने ये पहले पढ़ा भी होगा जानते भी होंगे देखे यहाँ पर कितना एक सिंपल सा अर्थ कहा जा रहा है कि जे रहीम गती दीप की दीप दिया दीया हम कह सकते हैं जो हम घरों पे जलाते हैं और फिर यहाँ पर इस दीये का जो एक तरीके से गती दिखाया जा रहा है दीया और कुल कपूत की गती जो है ठीक है कुल कपूत या निए कि जो कुपूत रहे उसकी गती के बारे में वड़न किया जा रहा है कि अगर जो दिया है अगर उसको हम क्या करते हैं बढ़ाते हैं यहाँ पे बारने का अच्छा आप लोग सुने होंगे कि दुकानदार रात में दुकान बढ़ाते हैं देख हम यह नहीं कहते हैं कि हम दुकान बंद कर रहे हम बोलते हैं दुकान बढ़ा रहे हैं तो इसी तरीके से यह नहीं बोला जाता है कि दिया बढ़ा दो यह बोला जाता है तो यहां पर यहीं कहने का मतलब है कि दिया जब हम बढ़ाएंगे तो क्या होगा बढ़ाएंगे तो अ अच्छा लगता है कि हमारे कुल का दीपक आया है लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होने लगता है वैसे वैसे हमारे कुल का वो क्या करने लगता है सर्वेनास करने लगता है ठीक है तो शायद ये भी चीजे आप लोगों के समझ में आ गई होंगी कि किस तरीके से यहाँ पर य नल की अरू नल नीर की गती एक कर जोए नेक्स्ट लाइन है जे तो नीचो है चले ते तो उंचो हो ठीक है इस पॉइंट को लिखिए चलिए इस चीज को याद रखिएगा ये सब ऐसे एक्जामपल है जो एक्जाम में पूछे जाते है ठीक है हाँ और ठीक है बस इतना ही रहने दीजिए कर दो कर दो